नमस्कार दोस्तों आपके लिए लेके आ गया हूं मैं NCRT के अच्छा चैय की गड़िक का तीसरा अध्या है यह संख्याओं के साथ खेलना है इस अध्याओं का नाम है देखे दोस्तों यहां बहुत अच्छा कह रहा है एक चीज प्रियास कीजिए में देखे दोस्तों यहां क्या गहरा है आपके एक संख्या है दो गुड़े ती प्लस एक तो यह जोडने पर साथ आता है ठीक है न दोस्तों फिर कह रहा है यहां दो के एक गुड़ज में एक जोड़ कर अभाज संख्या प्राप्त की गई क्या आप इस प्रकार की कुछ अभाज संख्या है ग्यात कर सकते हैं समझे ने दोस्तों यानि दो से गुड़ा कर दे आप यहां पर कुछ भी रखे और उसमें एक जोड़ दे अगर आप एक रखेंगे अगर आप एक रखेंगे यहां से पहले हम एक रखते हैं फिर हम दो रखते हैं कोई भी संख्या उसका दुग न करके दो गुड़ा करने के लिए दो से गुड़ा कर दिया और एक जोड़ दिया दो गुड़े, ती, प्लस एक, ठीके दोस्तों, दो गुड़े, चार, देखते हैं दोस्तों क्या आता है, दो गुड़े, यानी assert दो ही रहेगा, एक जोड़ें जोत जा एक, तीन अबाधि सांग क्या देखते हैं, उपर हमने बना रहे है, आप निकाल भी सकते हैं एक और अपने आप से कट रही है तो दो दूनी चार एक पांच ठीक है दोस्तो चाह एक साथ ये तो हमने उपर देखा ही आठ एक नौ यहां दोस्तों यहां हम फंस जा रहे हैं यहां देखिए नौ आ रहा है नौ अबाद संक्या नहीं है अगर हमें कुछ तीन और पांच कुछ इन्हों ने बता है न बताने के लिए यह देखिए कुछ हैं यह और भी वेली रखते तो और भी आता यहां बोल रहा 15 से छोटी सभी अबाद जसंक्या है लिखिए देख लिए आपके 15 सोटी कौन से पंदर छोटी तेरा ग्यारा साथ पांच तीम दो यह अब ऐसे लिख देंगे 15 सोटी कौन-पौन से यह अब यह तेरा हमसे नहीं तेरा भी है इसको इंगलिस में कहते हैं जो संग क्या इसको कहते हैं इसको कहते हैं इंगलिस में इवेन नमबर यानि जोड़ा जोड़ा जोड़े में होता है यानि ये दो के गुड़ज होते हैं दो के गुड़ज होते हैं ये नंबर सम नंबर जो होते हैं और जो विसम नंबर होते हैं देखें विसम ये सम था विसम क्या है यह नंबर दो से विभाजित विभाजित यानि पूर्ण पूर्ण विभाजित नहीं होते दोस्तों आपने बच्वान वे एक गेम केला होगा हम जहां जिस चेत से मैं आता हूँ वहाँ पर इस तरीके से खेला जाता था मुठी में रखके दो मुठी में और फिर एक मुठी तो हम पीछे का ऐसे दोनों मुठी पहले साथ में रखते थे दोनों मुठी और इसके अंदे कंचे रहते थे इसको ऐसे घंगोलते थे फिर एक मुठी हम पीछे कर लेते थे पीट के और एक मुठी सामने करके पूछते थे बता कली या जोट कली या जोट मेरे ख्याल से कली का मतलब है होता था इसमें और्ड नमबर यानि जब दो-दो के जोडे बनाओ तो आकरी में एक सिंगल बसता था आकरी में एक ही बसता था तो और नमबर हो जोट यानि जोडे में जोडे में तो ये थे इवन नमबर ठीक है दोस्तो हम लोग ऐसा गेम केल ला करते थे खंचे के साथ कली या जोट कली जो था और नमबर और even number होते हैं जो दो के पहाड़े में जो आते हैं वो सब इस गटी जिसको 12 लुट हो जाए तो आप को इसब तो आप यहां आप ultimate sumson son कौन कौन सी हैं पता है दोस्त पर समसंख्या है एक्जामपल दें समसंख्या दो चार छे आठ तस बारा यहां मैं अभाजे संख्या भी लिग देता हूँ इसको इंग्लिस में प्राइम नंबर कह रहे था है दो तीन पांच साथ ग्यारा तेरा बढ़ता ही आएगर यह भी बढ़ता ही आएगर अभी हाँ कि मैं विसम संख्या भी लिखना चाहूँ अगर आपके लिए विसम संख्या एक तीन पांच साथ ग्यारा तेरा देख रहे हैं दोस्तों यह सब दो से भी बाजिक भी होती यानि कि एक चीज़ और बहुत महत्पूर यहां ने जरा रहा है आए हां दोस्तों देखे यहां देखे हम ने पड़ा था ना दोस्तों पिछली का अक्सामने मतलब पिछले अर्द्याने पहले अर्द्याने साथ पड़ाता या दूसरा ने नच्रल नंबर जिसको कहता है प्राकर देख संक्य इन दीड यह कॉन से होती है एक सजो शुरू उन संक्या में 0 भी आ जाता है प्राकृतिक यानि एक सबका मालिक एक सबका मालिक एक नेचरल नेचरल मालिक है तो यह एक से सुरू हता है यह जो देख रहे हैं आप नेचरल नंबर यह जो सम और विसम का अगर जोड देंगे सभी सम और विसम जोड देंगे तो हमें natural number मिल जाए ऐसा लग रहा है न दोस्ते ये देखी ये देखी यहाँ एक यहाँ से आगे दो यहाँ से आगे, तीन यहाँ से, चार यहाँ से आगे, पांच यहाँ से, चार यहाँ से, आगे, चार यहाँ से, नो, यहाँ से, दोस्ते यहाँ से इसा चलता रहा है कि पूरे सारे natural number बना दे रहे है सारे sum और सारे भी sum आप जोड देंगे तो पूरा का पूरा natural number हमें मिल जाए है ठीक हैं न दोस्तों? यह अभ्यास है यह आप ऐसे यह आप करें त्राइए करें इसका छलिए कि इसमां कर लेते हैं यह बोला है सबसे छोटी अभाज संख्या कौन सी अभाज संख्या है और सबसे च्छोटी संग्या वह भी तो है सबसे छोटी समसंख्या इसका ये भी दो है ठीक है न दोस्त सबसे छोटी भाज्य संख्या कौन सी है वो भी दो है सबसे छोटी भाज्य संख्या होगी दोस्तों चार क्योंकि इसके दो से दो से अधिक गुड़न खन बनते यदि सिब दो गुड़न खन बनेंगे तो वो सारी अभाज्य संख्या है दो से अधिक गुड़न खन बनेंगे चाहिए और छोटी होनी चाहिए तो वो चार एक तो अलग है नहाइडिंटिटी है दो और तीन भाज्य संख्या है तो सबसे छोटी चार होगी ठीक है दोस्तों इसके सार खत्म करते हैं धन्राव